स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel study with Shiromani institute में। दोस्तों आज का टॉपिक जैसा कि आप पीछे देख सकते हैं कि कौन किससे कटेगा। जी हाँ दोस्तों, कोई भी कंपटीशन का एग्जाम हो उसमें इस प्रकार का क्वेश्चन आएगा, कोई डिजिट दी जाएगी, कोई संख्या दी जाएगी, उसमें कुछ चार ऑप्शंस में दिया जाएगा संख्याओं को कि कौन ये जो संख्या आपको दी गई है ये किस संख्या से विभाजित होगी या डिवाइड होगी। तो उस लिए दोस्तों हमको ये ज़रूरी है कि हम डिविजिबल का जो रूल है उसको जाने रहें कि कौन किससे कटेगा। तो दोस्तों आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को आप पूरा अंत तक देखेंगे जिससे आपको पूरा वीडियो ये समझ में आए, बीच में वीडियो को नहीं छोड़ेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं कि कौन किससे कटेगा। तो दोस्तों हमारा जो पहला नंबर हम लेंगे, पहला नंबर हमारा आता है दो। एक से तो सभी संख्याएं विभाज्य हैं, तो इस प्रकार से हम पहला लेंगे दो। तो दो से दोस्तों जिन संख्याओं के अंत में आपका क्या आ जाए दोस्तों, जीरो आ जाए, दो आ जाए, चार आ जाए, छः आ जाए, आठ आ जाए, तो वे संख्याएं दोस्तों वो दो से डिविजिबल होंगी, दो से विभाजित होंगी। फॉर एग्जांपल देख लेते हैं हम थोड़ा सा, जैसे कि अभी हमने ले लिया छियासी, छियासी ले लिया तो आप देखेंगे कि इसके लास्ट वाला जो डिजिट है या अंतिम दाएं से सॉरी हाँ दाएं से पहला वाला अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा आपको, पहला अंक आपको मिल गया छः। इनमें से कोई भी मिल जाएगा तो ये दो से पूरा पूरा विभाजित हो जाएगी। डेसिमल में तो सभी संख्याएं विभाजित हो जाती हैं हर एक किसी संख्या से, लेकिन दोस्तों यहाँ पे डिविजिबल का मतलब हुआ कि जो पूरा पूरा रिमाइंडर आपका कोई ना बचे, शेषफल कोई ना बचे। दोस्तों ये हमारा डिवाइड हो गया। अब ऐसे कोई बड़ा भी नंबर ले लेते हैं, जैसे दो हज़ार पाँच ले लिया हमने, ये दो हज़ार पाँच ले लिया, इसमें हमारा क्या हुआ, इसका लास्ट वाला अंक देखिए ये पाँच आ गया, तो पाँच इसमें से तो कोई नहीं है, जिसमें दो चार छः आठ या फिर जीरो होगा वही डिविजिबल होगा, इसलिए डिविजिबल हमारा नहीं है। अब ऐसे हम अगले नंबर की तरफ बढ़ते हैं, तीसरा जो कि हमारा आता है तीन, दूसरा होगा ये आएगा तीन। तो देखिए तीन से कौन सी संख्याएं डिवाइड होंगी, कौन सी संख्याएं विभाजित होंगी। यहाँ पे देखिए जैसे कि हमारा कोई नंबर ले लिया तीन सौ, मान लीजिए हमने छियासी ले लिया, तो हम इसको क्या कैसे जानेंगे कि तीन से विभाजित होगी। तो इसमें देखिए इसको हम सभी अंकों को इसके जोड़ लेते हैं, तो आठ तीन में आठ को जोड़ेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह छः ग्यारह और छः को जोड़ेंगे तो हो जाएगा सत्रह। तो सत्रह ये जो हमारा आया क्या ये तीन से विभाजित हो जाएगा, तो तीन से विभाजित नहीं होता है, इसलिए हमारा तीन सौ छियासी जो है ये तीन से विभाजित नहीं होगा। अब ऐसी कोई लेते हैं कि जो विभाजित हो, जैसे कि मान लीजिए हमने क्या ले लिया, इक्कीस ले लिया, इसी के बगल में तो दो और एक को जोड़िए तो दो एक तीन होता है, तीन तीन से कट जाएगा एक बार में। ऐसे और बड़ी संख्याओं को ले लेते हैं तो जैसे पाँच सौ चौंसठ हमने ले लिया, तो यहाँ पे छः पाँच इन सभी को आप जोड़ लीजिए तीनों को, तीनों अंकों को, तो छः पाँच ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह ये कट जाएगा, तीन से कट जाएगा पंद्रह, तो यह पाँच बार में जाता है, तीन पच्चीस पंद्रह, तो इस प्रकार से ये डिविजिबल है थ्री से। अब यानी कि इसमें क्या हो जाएगा, हम सभी लोग देखेंगे कि सम ऑफ डिजिट्स, इसमें हम देखेंगे अगर सम ऑफ डिजिट्स डिविजिबल है थ्री से तो पूरी की पूरी संख्या डिविजिबल होगी थ्री से। अब अगला नंबर हमारा आता है फोर। तो फोर के लिए हमारा क्या रूल है दोस्तों, फोर के लिए ऐसा है दोस्तों कि जिसमें देखिए मान लीजिए हमारी कोई भी संख्या हमने ले ली, जैसे कि ले ली आठ सौ पचहत्तर, तो इसमें देखिए लास्ट की जो दो डिजिट है, इसमें लास्ट की दो डिजिट देखेंगे, अगर वो फोर से डिविजिबल होगी तो ये पूरा का पूरा नंबर होगा, नहीं होगा तो पचहत्तर को आप करिए कितना हो जाएगा, चार एक बार में जाएगा, यहाँ पे आपका कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, पैंतीस, पैंतीस नहीं आता है, चार नवाई छत्तीस जाता है, इसलिए ये पूरा का पूरा नहीं कट रहा है दोस्तों, दशमलव में जा रहा है, तो इसलिए ये फोर से डिविजिबल नहीं है। अब जैसे हम ले लेते हैं पाँच सौ पचहत्तर या पाँच सौ पचहत्तर अभी लिया था, पाँच सौ हम ले लेते हैं चौहत्तर को, तो यहाँ पे देखिए हमारा लास्ट दो डिजिट देखिए कितना भी बड़ा नंबर हो आपको लास्ट दो डिजिट ही देखना है दोस्तों। देखिए यहाँ पे इसका हम कितने बार, एक बार लेके जाएंगे, यहाँ पे जाएगा फिर भी चौंतीस आएगा, फिर ये भी नहीं कटेगा। अब कुछ ऐसे लें जैसे कि अगर हम ले लेते हैं पाँच सौ छत्तीस को, पाँच सौ छत्तीस को ले लिए तो यहाँ पे देखिए लास्ट का दो डिजिट चार से नौ बार में कट जाएगा, तो ये डिविजिबल है, ये पूरी की पूरी संख्या। ऐसे बड़ी भी संख्याओं का भी हम करेंगे। अब यानी कि इसमें हम देखेंगे last two digit, last two digit को हम देखेंगे, अगर वो डिविजिबल हैं तो पूरी की पूरी संख्या चार से डिवाइड होगी, डिविजिबल होगी, नहीं तो अन्यथा नहीं होगी। वीडियो को आप पूरा देखेंगे। अब देखिए पाँच, तो पाँच तो आप जानते हैं कि पाँच करना दस पंद्रह बीस पच्चीस, आप देखेंगे कोई भी संख्या होगी पाँच से तभी डिवाइड होगी जब उसके लास्ट में या तो जीरो आएगा या तो पाँच आएगा। आप कितनी बड़ी कितनी भी बड़ी संख्या लिखते जाइए, या तो उसके लास्ट में अगर पाँच की टेबल आप लिख रहे हैं तो उसमें या तो जीरो आएगा लास्ट में या तो पाँच आएगा, ये फैक्ट है, आप जानते होंगे। अब हम चलते हैं जो हमारा जो अगला नंबर है वो हमारा है छः। तो ऐसी कौन सी संख्याएं हैं जो छः से डिवाइड होंगी? तो दोस्तों इसमें आपका रूल है, ध्यान देना है, रूल आपका क्या है कि ऐसी संख्याएं जो दो और तीन दोनों बोथ बोथ से डिवाइड होंगी, यानी कि दो से भी होगी तीन से भी। फॉर एग्जांपल देखते हैं वो छः से डिवाइड होगी। फॉर एग्जांपल देखिए जैसे कि मान लीजिए हमने ले लिया एटीन, अट्ठारह ले लिया, अट्ठारह को पहले दो से डिवाइड करोगे नौ बार में जाएगा, तीन से डिवाइड करोगे छः बार में जाएगा, और छः से देखिए इसको डिवाइड करिए छह त्रिक अठारह, तीन से ये छः से डिवाइड हो गया। यानी कि कोई ऐसी संख्या जो दो से भी डिवाइड हो, तीन से भी डिवाइड हो, और दो और तीन के डिविजिबल का डिविजिबिलिटी का रूल हमने पढ़ लिया है, वो हमारा उस उस मदद से हम जान लेंगे कि दो से डिवाइड होगी या तीन से। तो वो अगर दो से भी डिवाइड है तीन से भी, ध्यान रखना है, ध्यान रखने वाली बात है कि दोनों संख्याओं से वो डिवाइड होनी चाहिए, तभी वो छः से डिवाइड होगी। अब हम सभी लोग चलते हैं, अगला जो हमारा है वो है सात। तो सात का दोस्तों जो भी है यहाँ पे देखिए सात यानी कि डिविजिबल बाई सेवन या डिविजिबिलिटी बाई सेवन। यहाँ पे देखिए अब एक वीडियो को आप देखेंगे इसी में सारी की सारी डिविजिबिलिटी टू टू टेन है, जिसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, एकदम सरल विधि से एवं एग्जाम्पल से बताई जा रही है। तो देखिए दोस्तों हमारा जो अगला है वो सेवन है, यानी कि डिविजिबिलिटी बाई सेवन। तो डिविजिबिलिटी बाई सेवन है, इसमें क्या करेंगे दोस्तों, जैसे कि मान लीजिए अब इसमें देखिए एक थोड़ा सा इसमें डिविजिबिलिटी बाई आपको बहुत सारी किताबों में सेवन का नहीं मिलेगा, जैसे कि कुछ का ही मिलेगा, जैसे सिक्स का मिल जाएगा, फाइव का मिल जाएगा, थ्री का मिल जाएगा, टू का मिल जाएगा, नाइन का मिल जाएगा, टेन का मिल जाएगा। लेकिन इन सभी चीज़ों का देखिए इसमें ट्रिक थोड़ी सी बनाई गई है। जैसे देखिए मान लीजिए हमारे पास तीन सौ पचास तीन सौ हमारे पास हो गया छाछठ, तो इसको कैसे जानेंगे कि ये सात से डिवाइड है? तो इसके लिए देखिए दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसकी लास्ट वाली डिजिट को यहाँ पे लिखा और आगे की डिजिट को यहाँ पे लिखा, छत्तीस हो गया। या फिर पहले हम छोटे ही नंबर से स्टार्ट करते हैं, जैसे कि हमने ले लिया, कितना ले लिया, अट्ठाईस ले लिया। पहले छोटे से आप समझेंगे, अट्ठाईस ले लिया, दो को यहाँ पे लिखा और आठ को यहाँ पे लिखा। अब आठ का हम दो गुना, इस लास्ट वाली डिजिट का दो गुना करके घटा देंगे, तो देखिए दो आया और ये कितना हो गया हमारा, आठ दूनी सोलह, और इसमें देखिए सोलह को अगर हम दो इसमें घटा दें तो ये चौदह आ जा रहा है कि नहीं, सोलह में से दो। अब यहाँ पे देखिए चौदह हमारा सात से डिवाइड है, तो सात दूनी चौदह, सात से डिवाइड है, इसलिए अट्ठाईस भी है। अब ऐसे बड़ी संख्याओं की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, तो हम अगला एग्जाम्पल आपका ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं, जैसे छोटा सा यही एक देखते हैं, जैसे कि हमारा तिरासी है, हमने आठ लिख लिया, यहाँ पे तीन लिख लिया। यहाँ पे क्या करेंगे, आठ माइनस तीन का दो गुना, यानी कि आठ माइनस तीन दूनी छः, आ गया दो। तो दो क्या कभी सात से डिवाइड होगा? कभी नहीं होगा, तो इसलिए तिरासी भी हमारा सात से डिवाइड नहीं होगा। अब ऐसे क्या बड़े नंबरों का भी हो सकता है? तो दोस्तों बड़े नंबरों का बिल्कुल हो सकता है। आइए देखिए एक बड़ा नंबर हम लेते हैं, जो कि जैसे ले लेते हैं हम सभी लोग सत्तावन अड़सठ, यहाँ पे एक नंबर को हमने लिया है, यहाँ पे देखिए सत्तावन अड़सठ को ले लेते हैं, सत्तावन अड़सठ। तो देखिए इसमें क्या है, हम इन सभी नंबरों को एक जगह पे लिखे पाँच सौ छिहत्तर और इसको आठ को यहाँ पे, तो इसमें घटाएंगे इसका दोगुना करके, तो पाँच सौ छिहत्तर माइनस आठ दूनी सोलह। अब इसमें जब आप करेंगे पाँच सौ छिहत्तर में से सोलह को घटाएंगे, अब भी नहीं आ रहा है आपका, तो सोलह कितना हो जाएगा, इसको घटाइए थोड़ा, छः में से छः जाएगा जीरो, यहाँ पे छः आएगा, पाँच सौ साठ आ गया। अब इस प्रकार से अभी अब भी नहीं पता चला तो घबराइए नहीं, एक स्टेप को और कीजिए, छप्पन को यहाँ पे कर दीजिए और यहाँ पे जीरो गुणे दो कर दीजिए, दो गुना करते हैं ना तो जीरो का दो गुना कर दिया, कितना आ जाएगा, छप्पन माइनस जीरो का गुणा दो में जीरो आएगा, यानी कि छप्पन, और सात अठे छप्पन, तो ये सात से डिवाइड हो रहा है, इसलिए पूरी की पूरी संख्या क्या होगी, पाँच हज़ार सात सौ अड़सठ सात से डिवाइड होगी। बड़े नंबरों का इस प्रकार से किया जाता है। अब इस प्रकार से हम चलेंगे आठवें पर, जो कि हमारा होगा यहाँ पे एट, यानी कि Divisibility by eight. चीज़ों को बहुत ध्यान से समझेंगे क्योंकि कहीं ना कहीं ये आपको मैथ में बहुत ज़्यादा ही फ़ायदा देगा, टाइम आपकी बचत होगी। ये नहीं तो आप एक एक नंबर से ट्राई करेंगे ऐसे डिवाइड करके, दो से नहीं हो रहा है, तीन से नहीं हो रहा, तो ये डिविजिबिलिटी अगर आप ऐसे तैयार रखेंगे कि डिविजिबिलिटी का टेस्ट जो है मेन मेन टॉपिक हिंट ही लिखा है, बस इसी को आपको ध्यान देना है, तो आपका काम आसानी से हो जाएगा और टाइम की भी बचत होगी। अब यहाँ पे देखिए अगला divisibility by eight. Divisibility by eight में बस इसमें एक छोटा सा है, क्या है कि या तो लास्ट के जो थ्री डिजिट्स हैं वो जीरो जीरो होने चाहिए, लास्ट से थ्री डिजिट जो भी हो हमारा वो क्या होना चाहिए दोस्तों, वो हमारा जीरो होना चाहिए, तीन थ्री टाइम्स यानी कि हमारा जीरो हो जाना चाहिए लास्ट वाला। तो अब देखिए यहाँ पे और एक रूल है उसमें, और एक रूल है कि अगर लास्ट के तीनों आठ से डिवाइड होते हैं तो एट से होगा। क्या क्या हमने देखा अब, यानी कि Divisibility by eight को हम पढ़ेंगे। पहला हमने बताया कि लास्ट जो होगा वो क्या होगा, जीरो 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 होगा, तब एट से डिवाइड होगा, या फिर थ्री डिजिट डिवाइड होंगी किससे, एट से। तो थ्री डिजिट डिवाइड, डिवाइड लिख दूं, डिवाइड भी लिख देता हूं, डिवाइड बाई एट, इसको हमने लिखा। अब फॉर एग्जाम्पल के लिए हम देखते हैं, जैसे कि अभी कोई भी नंबर हमने ले लिया, जैसे ले लिया हमने छप्पन ले लिया और ज़ीरो ज़ीरो ले लिया, या फिर यहाँ पे एक नाइन को बढ़ाता हूँ और एक जीरो करता हूँ, थोड़ा और क्रिटिकल में लेके जाता हूँ। देखिए एट से क्या डिवाइड होगा, तो यहाँ पे एट हमने लिखा, कितना सेवन टाइम्स जाएगा, फिफ्टी सिक्स हो गया, यहाँ पे कट गया, नाइन आएगा, नाइन आया तो एक, फिर उसके बाद कितना एक बार में जाएगा, एट आ गया, फिर यहाँ पे वन आ गया, फिर ज़ीरो आएगा, फिर वन टाइम्स में जाएगा, फिर यहाँ पे टू आ गया, फिर ज़ीरो आएगा, फिर कितना जाएगा, दो बार में जाएगा, फिर सोलह हो गया, फिर यहाँ पे चार आया, फिर एक जीरो आएगा, आठ पंचे चालीस हो गया। ये देखिए पूरी की पूरी डिजिट कट गई हमारी। क्या यहाँ से हमने ही देखा कि तीन जीरो अगर कितनी भी बड़ी संख्या है अगर उसमें तीन जीरो लास्ट में लगा है तो आठ से वो डिवाइड होगा। अब अगला हम रिजल्ट देखते हैं कि three digit divide by eight. जैसे कि मान लीजिए हमने एक नंबर लिया है, वो क्या लिया है, जैसे कि मान लीजिए हमारा चार हज़ार दो सौ छियासी है। थ्री डिजिट देखिए क्या ये कभी डिवाइड होगी एट से, तो देखिए यहाँ पे थ्री को देखना है तो कितना हो जाएगा, सेवन टाइम्स में चला जाएगा और अगला वाला नहीं जा रहा है, तो यानी कि ये डिविजिबल नहीं है। अब ऐसे टेस्ट कर लेंगे, अगर लास्ट के थ्री डिजिट एट से डिवाइड होंगे या फिर लास्ट में तीन बार जीरो आया रहेगा तो एट से डिवाइड होगा, अन्यथा वो नहीं होगा। अब हम अगला चलेंगे अगले टेस्ट की तरफ जो कि है हमारा डिविजिबिलिटी बाई नाइन। तो डिविजिबिलिटी बाई नाइन को हमको देख के चलना है। तो डिविजिबिलिटी बाई नाइन का मतलब दोस्तों सेम थ्री वाली प्रोसेस कि सम ऑफ डिजिट्स। जैसे कि मान लीजिए हमने क्या ले लिया, पाँच सौ इकहत्तर ले लिया, इसका सम ऑफ डिजिट्स करो भैया, सम ऑफ डिजिट्स करो, सात पाँच बारह, बारह एक तेरह, तो ये क्या तेरह आ रहा है, तो कभी ये नहीं डिवाइड होगा। यानी कि sum of sum of digits कीजिए, अगर वो जो हमारा योग आया वो नौ से डिवाइड है तो पूरी की पूरी संख्या डिवाइड होगी, नहीं तो नहीं होगी। ऐसे एक नंबर की तरफ और हम बढ़ते हैं, जैसे कि अभी ले लीजिए छोटा सा एग्जाम्पल इक्यासी ले लीजिए, आठ और एक को जोड़िए नौ, और नौ से यहाँ पे नौ डिवाइड हो जाएगा एक बार में। तो इस प्रकार से आप डिविजिबिलिटी बाई नाइन करेंगे, यानी कि इसमें भी हम सभी लोग देखेंगे सम ऑफ डिजिट्स। अब इसके बाद अगला आता है हमारा टेन। अब यहाँ तक पहुँचे तो टेन का भी देख लेते हैं। तो टेन का मतलब सीधा सा मतलब है दोस्तों, अगर लास्ट में हमारा कोई भी अगर जीरो रहेगा, एक जीरो दो जीरो उससे फर्क नहीं पड़ता, बस जीरो रहना चाहिए लास्ट में, तभी वो टेन से डिवाइड होगी, नहीं तो भैया दशमलव में जाएगा, वो तो दशमलव में सभी से सभी कट जाएंगे। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं तक था डिविजिबिलिटी का, Divisibility Test का। अगर आपको ग्यारह की, बारह की, तेरह की, चौदह की चाहिए तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेगी, और जिसकी अन्य की डिविजिबिलिटी चाहिए किसी भी संख्या की तो आप कमेंट में करके ज़रूर बताएं, उसमें आपको बताया जाएगा। वीडियो बढ़िया लगा हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो ये जो हमने आप सभी लोगों को बताई वो समझ में आई कि नहीं आई। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।